जय हिंद, जय जवान, जय किसान। आप देख रहे हैं GYANODAY GYAN। नक्शा शुद्धिकरण पखवाड़ा चल रहा है, उसी से संबंधित श्रृंखला में यह वीडियो नक्शा त्रुटि अनलिंक khasra में आई त्रुटियों को दूर करने के लिए है। नक्शा शुद्धिकरण में पहले ही मास्टर ट्रेनर के द्वारा ली जाने वाली क्लास तथा सूची को निकालना, त्रुटि को पहचान करना और सॉल्व करने के लिए वीडियो चैनल पर मौजूद हैं, उन्हें आप देख सकते हैं। अनलिंक khasra त्रुटि वह त्रुटि होती है जिसके अंतर्गत आपके खसरे में तो किसी सर्वे नंबर का बंटवारा हो गया है लेकिन नक्शे में बंटांकन नहीं हुआ है। ऐसे प्रकरण अनलिंक khasra के अंतर्गत आएंगे। हम ये मानकर चल रहे हैं कि आपने बंटांकन का आदेश करा लिया है और उस सर्वे नंबर को नक्शा में तरमीम करना है। तो सबसे पहले पटवारी आईडी को लॉगिन कर लेना है। नक्शा तरमीम करने के लिए जो टूल्स उपयोग में आएंगे उन्हीं के फंक्शन के बारे में जानेंगे। लॉगिन होने के बाद डाटा अद्यतन सुधार, इसके बाद नक्शा बंटांकन पर जाके क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप नक्शा बंटांकन पर क्लिक करेंगे तो नक्शा बंटांकन में आपका जिला, तहसील और गांव, इनकी डिटेल्स भरने के बाद जिस भी सर्वे नंबर का आपने अद्यतन करना है उस सर्वे नंबर को नक्शा सुधार में डाल के सिलेक्ट कर लेंगे।
के मामले, इसके अंतर्गत वह सर्वे नंबर आ जाते हैं जिनका आपके खसरे में बंटवारा हो चुका है, तो वह सारे सर्वे नंबर यहाँ पर शो करेंगे स्क्रॉल बार में। और दूसरा है नक्शा सुधार विलय के मामले, इसके अंतर्गत आपने जो रिसेंटली कोई भी अमल किया है, तरमीम किया है, तो वह नंबर यहाँ पर दिख जाता है कि यदि उनका विलय करना हो तो वो यहाँ पे दिख जाएंगे। तो मैंने एक सर्वे नंबर डाल के ओपन कर लिया है। अब इसमें लेफ्ट साइड में क्या जानकारी रहती है, लेफ्ट जैसे ही आप यहाँ बेस पार्सल पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए यहाँ से जो आपने सेलेक्ट किया हुआ रेड कलर का था वह हट जाता है और इसको तो एसेंशियल पार्सल पर करेंगे तो ये दोबारा से उसी जगह पे आ जाएगा। यहाँ पर किस किस के नाम से यह नक्शा है, क्या है उसका हिस्सा है, कितना रकबा है, ये सारी जानकारी यहाँ पर आ जाती है। और भी इंफॉर्मेशन ये बाएं साइड में दी हुई है। अगर आप यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे तो ये हट जाता है, आस साइड की जितनी भी सीमाओं के सर्वे नंबर है वो भी हट जाएगा। ये प्लस माइनस के निशान से आप नक्शे को छोटा और बड़ा कर सकते हैं और एरो के निशान से लेफ्ट और राइट में कर सकते हैं।
और बड़ा छोटा करने के लिए इसमें और भी ऑप्शन है, लेकिन आप ये बाएं साइड में दिया हुआ है, इस ऑप्शन के माध्यम से भी कर सकते हैं। जो बाएं साइड में दी हुई जानकारी को ये आप हटाना चाहते हैं, मिनिमाइज करना चाहते हैं, तो ये जो एरो का निशान है, उस एरो के निशान पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये साइड में हाइड हो जाएगा और आपका नक्शा पूरा फुल स्क्रीन पर दिखने लगेगा। जैसे कि मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, ये देखिए ये पूरा नक्शा फुल स्क्रीन पर आ गया है, जिस पर आपने काम करने में और सही से कर सकते हैं। इसके बाद ये ऊपर ऑप्शन दिए हुए हैं एट्रीब्यूट टेबल। एट्रीब्यूट टेबल इसमें आपके इस नक्शे से संबंधित टेक्निकल Information मिलेगी, जैसे डिस्ट्रिक्ट आईडी, तहसील आईडी, हल्का नंबर, गांव की आईडी, खसरा आईडी। ये नक्शा ये नक्शा कब क्रिएट किया गया है, जैसे इसमें दिया हुआ है कि अप्रैल अप्रैल 2016 को अप्रैल 2016 को ये नक्शा क्रिएट किया गया, यानी कि बनाया गया है। एलजी कोड भी यहाँ पर मिलेगा और आज की डेट, जिस दिन आप बंटांकन कर रहे हैं, वह भी डेट यहाँ पर आ जाएगी। यह प्लाट किस तरीके का है, एस का है या पी का है, तो एस है जो कि कृषि भूमि को प्रदर्शित करता है। इसमें पूरी Information उस नक्शे की रहती है कि टेक्निकल चीज़ें हैं, आप इसको कभी भी बाद में भी देखेंगे तो सारी डिटेल्स यहाँ पर मिल जाएगी। दूसरा ऑप्शन है पेन। पेन, इस पेन के निशान पर क्लिक करके स्क्रीन पर प्रदर्शित होने वाले नक्शे को कहीं भी मूव किया जा सकता है। वैसे तो माउस के लेफ्ट क्लिक को प्रेस करके भी नक्शे को स्क्रीन पर मूव किया जा सकता है, लेकिन पेन पर क्लिक करने से ज़्यादा स्मूथली यह मूव होता है। इसके बाद तीसरा ऑप्शन है जूम इन। ये जो मैग्नीफिकेंट लेंस पर प्लस का निशान बना हुआ है उस पर क्लिक करेंगे तो नक्शे पर नक्शे पर जैसे ही आपने क्लिक करेंगे तो ये बड़ा होगा और माइनस के निशान से ये छोटा होगा। जूम आउट, इससे ये नक्शा छोटा होता जाता है।
और दूसरा ऑप्शन है जूम टू फुल एक्सटेंट। इस टूल पर क्लिक करने से स्क्रीन पर कितना भी बड़ा या साइड में लेफ्ट राइट कहीं भी छुपा हुआ हो नक्शा, वह सेंटर में छोटा होकर दिखने लगता है। एक क्लिक में ही सेंटर में नक्शा आ जाता है। इसके बाद जूम प्रीवियस और जूम नेक्स्ट, ये दोनों ऑप्शन अंडो और रिडो की तरह काम करते हैं। ऐसा ही समझें कि एक तीर पर क्लिक करने से पहले की स्थिति तथा दूसरे पर क्लिक करने से उसी स्थिति में जो पहले की हुई वो स्थिति यहाँ पर दिखने लगती है। ये इसके बाद है मेजर लेंथ। मेजर लेंथ ये जो गुनिया के जैसे एक आइकॉन है, इस पर क्लिक करने से नक्शे की एक भुजा की लंबाई मीटर में नाप सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो माउस का एरो स्क्वायर में बदल जाता है। फिर इस स्क्वायर को किसी एक स्थान पर रखकर जितना आगे लेते जाएंगे उतनी ही डिस्टेंस मीटर में बताते जाता है। ये देखिए नीचे नीचे मीटर में बताता जाएगा कि ये कितना। इसके बाद है मेजर एरिया। यदि आपने किसी भी नक्शे का एरिया निकालना है, एरिया देखना है कि ये कितना हो गया है, तो जैसे ही इस पर क्लिक करने से आप नक्शे के किसी भी हिस्से का मेजरमेंट कर सकते हैं। जैसे ही आप किसी एक पॉइंट से स्टार्ट करेंगे और जिसे जिस जगह मोड़ना है वहाँ पर लेफ्ट क्लिक करके स्टार्ट पॉइंट से मिला देना है। मोड़ना है तो लेफ्ट क्लिक करके जिस तरफ ले जाना है उस तरफ चला जाएगा और स्टार्टिंग पॉइंट से जैसे ही आप मिला देंगे तो नीचे स्क्वायर मीटर, स्क्वायर मीटर में ये एरिया दिखा देता है उस जगह का जो यहाँ पर पिंक कलर का हो रहा है। तो आप इसका एरिया भी किसी भी एक भुजा, किसी नक्शे की एक भुजा नापना हो तो भी ये काम करेगा। उसके बीच में भी कहीं नापना हो या पूरा एरिया भी नापना हो तो ये एरिया नापने के लिए पॉइंट है। इसके बाद आ start stop editing. Start stop editing, इस पर क्लिक करने से नक्शे में एडिट करने वाले ऑप्शन खुलते हैं और बंद होते हैं। यहाँ पर दो प्रकार के ग्रुप आइकॉन हैं। जो ऊपर वाले टूल्स हैं वह नक्शे को एडजस्ट करने और मेजरमेंट करने तथा इंफॉर्मेशन के हैं, और नीचे दाहिने टूल्स जो स्टार्ट स्टॉप एडिंग आइकॉन से खुलते हैं ये नक्शे को एडिटिंग या तबीलात करने के लिए हैं। एक एक बार क्लिक करने से खुलते हैं और दोबारा उसी पर क्लिक करने से यह बंद हो जाते हैं। दूसरा है सेव एडिटिंग। सेव एडिटिंग यह सेव का बटन है। जितना भी आपने काम किया है इसे सेव करते चलें तो आपका किया हुआ कार्य इरेज नहीं होगा, क्योंकि कई बार लॉग आउट हो जाने से या साइट नहीं चलने से जो आपने कार्य किया है यह दोबारा नहीं करना पड़ेगा, सेव हो जाएगा, उसी तरह पे दिखाई देगा। और इसके बाद है रिफ्रेश map. यह रिफ्रेश करने के लिए यदि कोई लाइन डाल दी गई है और इसे हटाना है तो भी रिफ्रेश कर सकते हैं, जिससे जैसे थे जैसे थे कि कार्रवाई हो जाती है। जैसे कि सिलेक्ट ज्योमेट्री पर सिलेक्ट ज्योमेट्री पर जाकर स्प्लिट सिलेक्ट ज्योमेट्री की मदद से मैंने नक्शे को काट रहा हूँ। नक्शे को मैंने काटा, लेकिन आपको लगता है कि नक्शा सही नहीं कटा है, इसे दोबारा करना चाहिए तो इसे हटाना होगा। तो फिर आप रिफ्रेश बटन पर क्लिक कर देंगे तो यह पूर्व स्थिति में आ जाएगा। ध्यान रखें, जब तक हिस्सा बराबर नहीं करेगा, हिस्सा बराबर नहीं कटेगा, तब तक यह लेगा ही नहीं। जैसे कि एक हिस्से में पंद्रह आर ए, पंद्रह आर ए का है, जब तक आप पंद्रह आर ए की लाइन नहीं खींच लेंगे, पंद्रह आर ए हिस्सा नहीं बना लेंगे, तब तक यह लाइन नहीं नहीं कटेगी। एक और बात है, पटवारी से सिर्फ उन्हीं नंबरों को काटा जा सकता है जिनके बंटांकन पूरे के हो चुके हों और रकबा समान हो रहा हो। तो ये ऊपर वाले टूल्स नक्शा देखने के लिए हैं, मापने के लिए हैं, और नीचे वाले टूल्स को भी ये समझ लेते हैं। अभी ये सारे टूल नक्शा सुधार वाले होते हैं। जैसे कि मैंने ये काट लिया है, ये लाइन डल गई है। अब हमें लगता है कि ये लाइन सही नहीं डली है, अब इसको हमने हटाना है। अब इसको जैसे ही हमको हटाना है और दोबारा से लाइन डालनी है तो एक बार इसको रिफ्रेश कर देंगे। एक बार रिफ्रेश करने के बाद जैसे इसको रिफ्रेश कर देंगे तो ये डली हुई लाइन यहाँ से हट जाएगी। लेकिन यदि आपने इसको सेव कर दिया है, यदि इसको सेव कर दिया है तो ये लाइन नहीं हटेगी। इसके लिए आपने फिर नीचे जाके बैक जाना पड़ेगा, बगैर तहसीलदार को भेजे बैक जाके दोबारा से ओपन करके आना पड़ेगा, तो फिर ये खुल जाएगी यदि सेव हो गया है। सेव नहीं होने से पहले आप रिफ्रेश करके हटा सकते हैं। मैंने रिफ्रेश कर दिया, ये डली हुई लाइन यहाँ से हट गई है। ये नीचे वाले टूल्स सबसे महत्वपूर्ण टूल्स हैं, क्योंकि इन्हीं के माध्यम से नक्शे में कोई भी काम एडिटिंग किया जा सकता है और इनको समझना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि यदि आप इन पर किसी पर भी क्लिक नहीं करेंगे किसी एक पर, तो आप कोई कार्य कर ही नहीं सकते। सारा काम एक बार नक्शा सेट होने के बाद इन्हीं पर करना होता है। अद्यतन टूल्स में पहला टूल्स है क्लियर फीचर सिलेक्शन। इसका काम है कि नक्शे में जो भी सिलेक्ट किया गया है, आपने जिसको सिलेक्ट किया है सिलेक्ट ज्योमेट्री से, उसे हटाना है। जैसे सिलेक्ट ज्योमेट्री पर क्लिक करेंगे तो नक्शे को सिलेक्ट कर लेते हैं तो वह येलो कलर का हो जाता है एडिट करने के लिए। यदि उसको हटाना है तो आपने क्लियर फीचर सिलेक्शन पर कर देंगे तो ये हट के रेड कलर का हो जाएगा। इसका सिर्फ इतना ही काम है कि ये सिलेक्ट किए हुए हुए जगह को हटा देता है। जैसे कि सिलेक्ट कर दिया था, ये हट गया और फिर से रेड हो गया। उस पर क्लिक किया ज्योमेट्री पे तो ये फिर से येलो हो गया। जब तक आप येलो नहीं होगा तब तक आप इस पर काम नहीं कर पाएंगे। एडिट करने के लिए इसको येलो करना ज़रूरी है। इसके बाद दूसरा ऑप्शन सिलेक्ट ज्योमेट्री है। सिलेक्ट ज्योमेट्री इसका काम है जिसकी भी सर्वे नंबर पर आपको काम करना है उसे काम करने के लिए तैयार करना है, यानी उस नक्शे को सिलेक्ट करना है। जब तक आप इससे सिलेक्ट नहीं करेंगे ये एडिट नहीं कर पाएंगे। जब यह सिलेक्ट हो जाता है तो जैसे पहले बताया पीले कलर का हो जाता है। तीसरा है नक्शा नंबर अद्यतन करें। इस टूल का काम है सिलेक्ट किए हुए नक्शे में नंबर को डालना। इसमें केवल वही नंबर डाले जा सकेंगे जो उस नक्शे में मौजूद हैं। जैसे कि यहाँ पर दो सर्वे नंबर बन गए हैं, पाँच बटे एक और पाँच बटे दो। तो सिस्टम ने ऊपर वाले को पाँच बटे एक बना दिया है। यदि आप चाहते हैं कि ऊपर वाला पाँच बटे दो हो और नीचे वाला पाँच बटे एक, यानी कि उल्टा करना है, ऐसे और भी सारे सर्वे नंबर कितने भी हों उनका भी कर सकते हैं। तो यह काम इसी टूल से होगा। पहले दोनों को सिलेक्ट कर लेना है। याद रहे यदि आप सिलेक्ट ज्योमेट्री पर क्लिक करके सिलेक्ट करेंगे तो एक ही सिलेक्ट होगा, एक ही सिलेक्ट होगा। आपने चेंज करना है तो दोनों को सिलेक्ट करना होगा। तो इसके लिए कीबोर्ड से कंट्रोल की, कंट्रोल की को दबाकर और दूसरे हिस्से को सिलेक्ट करना है। कंट्रोल की दबाकर फिर माउस से दूसरे हिस्से को भी सिलेक्ट करेंगे तो ये दोनों ही सिलेक्ट हो जाएंगे। सिलेक्ट होने के बाद नक्शा नंबर तक अद्यतन करके नंबर जो डालना चाहते हैं डाल दें और असाइन कर दें। असाइन, असाइन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे नंबर चेंज करना है वही नंबर आएंगे जो इस नक्शे में मौजूद हैं। बस आपने नक्शा नंबर चेंज करना है, किसी को कोई और देना है, किसी को, ये देखिए तो ये नक्शा नंबर जो नीचे था वह ऊपर हो गया और ऊपर वाला नीचे हो गया। अब इसमें क्या हुआ है, ये पाँच बटे दो अभी दोनों ही हो गए हैं, तो हमने पाँच बटे दो ऊपर रखना है और नीचे पाँच बटे एक करना है। तो हमने फिर से एक नीचे वाले को सिलेक्ट कर लिया और पाँच बटे एक उसमें डाल के असाइन कर दिया। तो ये देखिए पाँच बटे एक यह नक्शा नीचे वाला हो गया है। तो इस तरीके से आप ऊपर नीचे के नक्शे बदल सकते हैं। और इसमें तो दो ही सर्वे नंबर हैं और अभी इसमें चौथा ऑप्शन है टूल ग्रिड क्रिएशन। इसका उपयोग बहुत ही बारीकी से और सटीक तरीके से लाइन डालने के लिए उपयोग में लिया जाता है। जैसे कि इस नक्शे में जो लाइन डालनी है, सपोज करिए वह एक सीधी ना होकर खेत में एक निश्चित दूरी से मोड़ना है, तो यह ग्रिड पॉइंट एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की दूरी को नापने के लिए काम आता है। वैसे इस एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की दूरी इस पूरे ग्रिड में पाँच मीटर की होती है। तो एक निश्चित दूरी से यदि आपको मोड़ना है तो यह इसी की मदद से आप जोड़ सकते हैं। जैसे माना कि पॉइंट टेन से हम चल रहे हैं, पॉइंट टेन से हमने चलना स्टार्ट किया और अंदर आके बीस मीटर के बाद हमने मोड़ देना है, तो दस दस पॉइंट से हमने बीस मीटर की लेंथ में टूल से नाप लेंगे, फिर उसी पॉइंट से लाइन को मोड़ देंगे। इससे जो खेत के टेढ़े मेढ़े खेत होते हैं उनकी सटीकता से बंटांकन किया जा सकता है। अब इसे हटाना है तो या तो सेव करके ही तहसीलदार को भेज दें यदि सही हो गया है। यदि इसको हटाना है, तहसीलदार को नहीं भेजना है, तो ग्रिड को हटाने के लिए आपको बैक जाना पड़ेगा, ये हटेगा नहीं। आप एक बार बैक जाइए तभी ये ग्रिड का ऑप्शन हटेगा। तो ये पॉइंट पर हम जाके बिल्कुल सटीकता से इसका बंटांकन कर सकते हैं। पॉइंट टू पॉइंट मिलाएंगे, जो आपने ग्राउंड में जिसका बंटांकन किया है, ये टेढ़े मेढ़े खेत होते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा मददगार होता है। तो वहाँ पे आप एरिया की माप करके आएंगे कि कितनी चलने के बाद उसमें मोड़ आई है, कितना चलेंगे तो हमारा लेफ़्ट साइड में खेत मुड़ा है या राइट साइड में मुड़ा है या अंदर की तरफ है या बाहर की तरफ है, वो चीज़ें आपको या मीटर में नाप के रखनी है। ये जो ऊपर वाला एरिया दिख रहा है खसरे का क्षेत्रफल और नीचे वाले खसरे का क्षेत्रफल, ये दो प्रकार के क्षेत्रफल यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो नीचे वाला क्षेत्रफल नीचे वाले हिस्से के लिए दिख रहा है और ऊपर वाला क्षेत्रफल ऊपर वाले हिस्से के लिए दिख रहा है और उसके बाद टोटल रकबा दिखाई दे रहा है। जैसे कि आपने जितना चल दिए हैं तो ये टोटल इतना रकबा हो गया है और इतना रकबा बचा है। ये दोनों ऊपर नीचे का होता है। जैसे कि ये देखिए हमने यहाँ पर लाइन डाल दी है, लाइन डल गई है। अब ये जो ग्रिड है, हमने ग्रिड की मदद से ये लाइन डाली है, लेकिन अब ये ग्रिड को हटाना है सपोज करिए, तो ये हटता नहीं है। इसके लिए आपको रद्द करें या पीछे जाएं, इन दो ही ऑप्शन का सिलेक्शन करना होगा, तब ये हट जाता है इस तरीके से। अगला ऑप्शन है split, split pencil with linear coordinate. इसका उपयोग बहुत कम होता है, अधिक उपयोग नहीं होता है, तो हम इसमें नहीं जाएंगे।
और छठवां टूल्स है स्प्लिट सेलेक्ट ज्योमेट्री। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसकी मदद से नक्शे का विभाजन रकबे के अनुसार कर सकते हैं। यह तभी एक्टिवेट होता है जब आप सिलेक्ट ज्योमेट्री पे नक्शा को सिलेक्ट कर लेंगे। ये देखिए नक्शा को सिलेक्ट कर लिया है और अब इसमें आपने पॉइंट डालना होगा। नक्शा को सिलेक्ट कर लिया, तब ये येलो कलर का होगा, तभी ये टूल्स एक्टिवेट होगा। तो आपने लाइन कहाँ से डालनी है, ये चारों तरफ से पॉइंट बन के आ गए हैं, तो वो पॉइंट आपने चुनना है। तो ऊपर एक पॉइंट आपने स्टार्ट पॉइंट चुनना है, दूसरा सेकंड पॉइंट चुनना है। सेकंड पॉइंट यदि आप चुनेंगे, सेकंड पॉइंट नहीं चुनना है तो नन कर देंगे और इसके बाद वहाँ से लाइन डाल सकते हैं। इसके बाद है सातवां टूल्स मर्ज सिलेक्टेड ज्योमेट्री। इसका काम दो या दो से अधिक सर्वे नंबर को नक्शे में स्थित हैं उन्हें आपस में मर्ज करना। ये मर्ज तभी होगा जिसे आप पहले सिलेक्ट किया हुआ हो, यानी पीले रंग का हो जाना चाहिए सिलेक्ट करने के लिए। और सिलेक्ट होने के बाद मर्ज ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो यह मर्ज होके एक नंबर बन जाएगा, दोनों नंबर एक हो जाएंगे। हमने दोनों को मर्ज करना है, पाँच बटे एक, पाँच बटे दो को हमने पाँच बनाना है जो पहले नंबर था। तो हमने ये दोनों को पहले पीला किया सेलेक्ट ज्योमेट्री से। ये बड़ा प्रॉब्लम होता है लॉग आउट का, ये लॉग आउट हो गई है साइट, फिर से मैं लॉगिन होके बताता हूँ। तो सिलेक्ट किया, यहाँ दो अगर सिलेक्ट करना है तो आपको कंट्रोल, कीबोर्ड का कंट्रोल की प्रेस करके ही सिलेक्ट करना है, तभी दोनों सिलेक्ट होंगे, नहीं तो एक एक सिलेक्ट होगा। हमने यहाँ प्रेस कर दिया है मर्ज, देखिए मर्ज होके दोनों ये बीच की लाइन हट गई है और मर्ज होके पूरा खेत, पूरा प्लॉट एक नंबर बन गया है, मर्ज हो गए हैं दोनों आपस में। इसके बाद नेक्स्ट टूल्स हैं सी ए डी टूल्स और स्नैपिंग सेटिंग से संबंधित, इनका अधिक उपयोग नहीं है। और अगला टूल्स है ड्रैग ज्योमेट्री। ड्रैग ज्योमेट्री इसका उपयोग करके आप अपने नक्शे को उसके स्थान से उठाकर किसी दूसरी जगह भी रख सकते हैं। यह सिर्फ काम करने के लिए है, ऐसा नहीं है कि उसका जो, जो परमानेंट स्थान है, परमानेंट स्थान है वह बदल जाएगा। जब आप सेव करेंगे या रिफ्रेश करेंगे तो वह अपनी जगह पर आ जाएगा। सिर्फ आप उनको एक हटाने के लिए है कि आप हटा के इसको दूसरी जगह रख के उस पर काम कर सकते हैं चाहें तो, और इसमें कुछ खास नहीं है।
इसके बाद अगला टूल्स आता है ड्रैग रेगुलर पॉलीगन। जैसे ही रिफ्रेश करेंगे तो ये अपनी स्थान पर पहुंच जाएंगे। अगला टूल्स है ड्रैग रेगुलर पॉलीगन। इससे आप किसी भी खेत में कुआं दर्ज कर सकते हैं। इस पर एक सेपरेट वीडियो मैं बना दूंगा तो वो ज़्यादा सही रहेगा कि किस तरीके से कुआं दर्ज करना है और इनकी क्या-क्या प्रोसेस है। वैसे थोड़ा बता देता हूँ, जैसे आपने सिलेक्ट कर लिया जिस भी खेत में कुआं दर्ज करना है और किस पॉइंट से कितनी दूरी अंदर, खेत के किस पॉइंट से कितनी दूरी पर है, वो पहले तो आपने पॉइंट चुनना है कि किस पॉइंट से चलेंगे। उस पॉइंट से जाके या तो उसका सेंटर्स ले लें या डिस्टेंस ले लें। तो डिस्टेंस लेंगे तो आपने डिस्टेंस डालनी पड़ेगी। ये दो पॉइंट हैं, दो पॉइंट की डिस्टेंस यहाँ पर जैसे कि तेरह मीटर दी गई है। पॉइंट पी फाइव और पॉइंट पी सिक्स इनके जो बीच की दूरी है वह यहाँ पर सब तेरह मीटर है, तेरह मीटर इनके बीच की दूरी है। तो आप इनके बीच से कहाँ से स्टार्ट करना चाहते हैं वो यदि यहाँ पर आप दूरी डाल देंगे और गो पर क्लिक कर देंगे तो उसी जगह से पॉइंट स्टार्ट होगा। मैंने तो सेंटर चुन लिया है तो इस सेंटर पे पॉइंट स्टार्ट हो गया। अब जितने भी आप अंदर जाएंगे और वो है यहाँ पर आपको अंदर जाने के लिए देखना नहीं पड़ेगा, उसी पॉइंट से आपका ये दिखाता जाएगा कि कितने मीटर चल गए हैं और उतने मीटर आने के बाद उसको आप क्लिक करके एक रेडियस में बना लेंगे। रेडियस की दूरी भी पता चल जाती है कि कितने रेडियस का कुआं है, एक मीटर का है, दो मीटर का है, जितनी भी रेडियस का है उस तरीके से कुआं सिलेक्ट हो जाता है। और ये नीचे भी उसका एरिया दिखता रहता है, जैसे कि ये डेटा सफलतापूर्वक हो गया और कुआं इस तरीके से दर्ज कर सकते हैं। तो ये सारे टूल्स थे एडिटिंग के टूल्स। तो कोई भी काम करने से इन दोनों प्रकार के टूल्सों को समझना बेहद ज़रूरी था, तभी आप कम काम, काम कर पाएंगे। अगले में आपको लाइन काटना बताएंगे। तो और भी वीडियो नक्शा सुधार शुद्धिकरण पखवाड़ा के तहत आएंगे, उनको देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thank you.